Hello Dosto, welcome back to knowledge update YouTube channel. दोस्तों, हम WhatsApp में जब भी ऑडियो कॉल करना चाहते हैं, कॉल पे क्लिक करते हैं तो इस तरफ से आता है सेटिंग वाला कुछ, तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है। तो अगर आप इस तरफ से वीडियो कॉल भी करना चाहते हो तो यही वो सेटिंग आ रहा है, to make a receive calls, इस तरफ से सेटिंग का ऑप्शन दिखा रहा है। तो यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद क्या सेटिंग करना है जिसके बाद ये ठीक होगा, तो आप कैसे ठीक कर सकते हो, इस वीडियो को ध्यान से देखना। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और दोस्तों, जो वीडियो देख रहे हो सिंपली नीचे कमेंट बॉक्स आएगा, तो कमेंट बॉक्स में यहाँ पे ऐड ए कमेंट आएगा, तो ऐड ए कमेंट बॉक्स में आपको एक कमेंट कर देना होगा, नाइस वीडियो या कुछ भी एक, एक प्यारा सा कमेंट कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों अभी आपको करना क्या होगा, जो आपका WhatsApp है WhatsApp में आना है। आने के बाद जिसको भी आप कॉल करना चाहते हो इस तरफ से सेटिंग आएगा, तो आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना होगा। और दोस्तों सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पे देखना ऐप परमिशन करके एक सेटिंग मिलेगा, तो इसी ऐप परमिशन में क्लिक करके आपको नीचे आना होगा और कॉल लॉग्स पे क्लिक करके अलाउ कर देना होगा। उसके बाद जो है फिर फ़ोन, फ़ोन पे क्लिक करके अलाउ कर देना होगा। फिर उसके बाद एसएमएस में भी अलाउ कर देना होगा। ये तीन सेटिंग अलाउ कर देने के बाद उसके बाद जो ये ऑटो स्टार्ट, ऑटो स्टार्ट अगर ऑन है तो ऑफ, ऑफ है तो ऑन कर देना होगा, तो अगर ऑन है तो ऐसे ही रहने दो। फिर यहाँ पे अदर परमिशन में ये जो यहाँ पे राइट है, यहाँ पे इसमें अलाउ ऑलवेज अलाउ में क्लिक कर देना होगा। फिर home screen shortcut always allow, बस इतना कर देने के बाद फिर जो है आप बैक आओ। बैक आने के बाद WhatsApp में खोलो, खोलने के बाद जिसको भी आप कॉल करना चाहते हो एक क्लिक पे डायरेक्टली कॉल लग जाएगा। ये देखो कॉल लग रहा है, देख सकते हो, ये देखो। उसके बाद वीडियो कॉल करना चाहते हो तो इस तरफ से ये देखो वीडियो कॉल लग चुका है, ठीक है। और ये कोई भी फेक नहीं है, ये सिर्फ एक सेटिंग की मदद से ये प्रॉब्लम होता था, तो आज के बाद नहीं होगा। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला और वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।